फाइनली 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 ओयलल का टैंथ पार्ट यानि के लास्ट पार्ट पिछले पार्ट देखने तो डिस्क्रिप्शन में लिंक के देख लो हम इस में इस सीरीज में फुल ओयलल सिखा रहे हैं बिना किसी अल्गारिफम के और आज बात करेंगे डॉट केसिस पर यार डॉट केसिस के हैं टॉटल आट केसिस हैं और सबसे आसान केसिस हैं जिस बंदे को सेक्सी मूव आता है ना आर यू आर प्रेम यू प्रेम और जिस बंदे को स्लेज हैमर आता है आर प्रेम एफ आर एफ प्रेम जिस बंदे को ये दो मूवज आते हैं उसको डॉट ओयलल सा परा आता है कसम से जाओ भई इससे बड़ी कोई बात है इससे बड़ी कोई बात है अगर तुम लोगों को सेक्सी मूफ क्या होता है नहीं पता तो पिन कमेंट में एक वीडियो का लिंक है वो देख लो और सीख लो और बई स्टार्ट करते है पने पहले केस से उपर से dot होगा वई, dot, dot मतलब देखो कोई भी नहीं न, कोई भी नहीं है, कोई भी yellow नहीं है, बस एक dot है, अच्छा, और sides पर जब देखोगे तो ऐसा case होगा कि यहाँ पर एक bar है, एक यहाँ पर bar है, तीन मिलते है colors को हम bar कहते हैं yellow के, ठीक है, और कुछ भी नहीं है, दो bars म देखो और फिर बताता हूँ, इसको याद कैसे करना है, R, U2, R2, F, R, F', U2, R', F, R, F', कुछ लोग तो भी उनके सांस सूख गए होंगे कि इतना लंबा है लगा रहता है, हम बताता हूँ भी, हम कर क्या रहे हैं, इसको याद कैसे करना है, इस पेर को हम पीछे बेज रहे है कैसे, R, U2, R' से, पेर यहाँ चला गया, अब एक दफ़ा स्लेज हैमर कर रहे है, R', F, R, F' और अब इसी पेर को वापिस लाके दोबारा एक दफ़ा स्लेज हैमर कर रहे है, डैट सॉल, मैंने का थे नहीं, जिसको स्लेज हैमर आता है, उसको यह सारा आता है पहले ही, खेर, दूसरे केस की बात कर लेते हैं, दूसरा केस पिछले वले से भी आसान है, उपर से डॉट है, साइट पे एक तरफ बार है, और दो तरफ ब्लॉक है, एक इदर और एक इदर, आमने सामने ब्लॉक्स हैं, और एक इदर बार है, केस बहुत इजी है, रेकिनाइज करना, एसी स Sexy Move, R, U, R', U' and F' और ये P case किसको solve नहीं करना आता, Small F, Sexy Move, R, U, R' and U' and Small F' ओ वाई, मैंने कात रहा है जिसको Sexy Move आता है और Sledge Hammer उसको ये पहले ही आता है, दो cases सीख भी लिये हमने, अगले दो cases कुछ इस किसम के हैं, एक Dot है, लेकिन लेकिन एक Corner के Top पर भी हमें Yellow मिल रहा है, कोई भी हो सकता है, यहां भी, यहां भी कई भी एक Corner के Top पर Yellow, बट इसकी खासियत यह है, कि हमें साथ में कुछ Blocks भी मिल रहे हैं, यह देखो, यह भी Blocks है, यह भी Blocks है, अच्छा जब ऐसा case आए, कि जब एक के Corner के Top पर Yellow हो, तो हम उस Corner को Right में ले आएंगे, Right Front में, Right Front में, Right Left में नहीं, यह Left में चला गया है, Right Front में, ठीक है, अब देखेंगे, यहां पर Block मिल रहा है यह नहीं, इस case में तो यहां पर Block है, जबके इस case में यहां पर Block नहीं है, अच्छा, अगर तो यहां पर Block नहीं है, तो यह Algorithm लगाएंगे जो तुम लोगों कोई पहले ही आता है, Small F, Sexy Move, R, U, R, U, Prime, Small F, और यह एक T case में Convert हो जाएगा, किसको नहीं यह solve करना आता, एक दफा यू प्राइम करके, हम इस case को solve कर लेंगे, F, Sexy, F' से, हाँ, बस यही है, यार, मजाख है, यह Dot OLL, अच्छा, और दूसरा case जो है, जब हमने देखा कि एक Corner के इधर, यहलो हम इधर ले आए, और यहां पर हमें एक Block मिल गया, अब हमने क्या करना है, हमने इस Block को, इस Corner को थोड़ा सा इधर बेज देना है, एक दफ़ा यू प्राइम कर देंगे, यह Corner इधर चला जाएगा, और यह रहेगी हमारी Holding Position, अब इसको हम कैसे Solve करेंगे, Same Algorithm, Same, बस एक यू प्राइम का फरक है, अच्छा, देखो, Small F, Sexy, F' अब यह भी T case में Convert हो गया, ठीक है, अब यू करके इसको भी Solve कर लेंगे, F, Sexy, F' अब यहार, यह क्या हो रहा है, यह क्या मजाख हो रहा है यार, नहीं यार, ब्रो, यह ऐसे ही है, Dot cases ऐसे ही है, यह एक मजाख ही है, लोगों ने मुश्किल बनाया है, है नहीं, यह ऐसे ही Solve होते हैं, यार, यह है हमारे अगले दो cases, एक एक डाट मिल रहा है, बट दो दो Orient Corners है, दो Corner के Top पर Yellow है, बट जब हम Side पर देखते हैं तो इसके एक हमें Bar मिल रही है, ठीक है, एक तरफ एक बार मिल जाती है, जबकि यहां पर कोई Bar नहीं मिलती है, हमें यहां पर यह दो Blocks मिल जाती है, अच्छा, जिसके Bar मिल जाती है, Top पर इस तरह वी बनावा है, और एक Bar है, तो हम इस Bar को रख देंगे Left Side पर, हाँ, और यह अगारिथ हम लगाएंगे, पहले Finger Tricks देख लेते हैं, उसके बाब बताता हूँ, याद कैसे करना है, U2' R2' F, R, F' U2' M, यहां पर मैं कुछ इस तरहां करता हूँ, M' U, R, U' Small R' R' अचा, इस Case को आप लोगोंने याद कैसे करना है, Simple Scene जा रहा हूँ, यह Piece हम यहां पर बेज रहे हैं, R, U2' R' से, यह Piece इदर आ गया, एक दफ़ा Sledge Hammer कर रहे हैं, इस Piece को दोबारा वापिस ला रहे हैं, जब यह वापिस आ जाता है, हम एक दफ़ा जो Middle Layer उसको ऊपर कर देते हैं, और एक दफ़ा Inverse से सेक्सी कर देते हैं, U, R, U' बट एंड वाला जो R' मैंना, वो Small R में Convert हो जाता है, That's all यार, इस पे हम ज्यादा Discussion नहीं करेंगे, यह बहुत असान है, और रही बात, जो दूसरा केस था हमारा, उसको हमने आखिर कैसे सॉल्व करना है, भई, मतलब यह पिछले जैसे यह एक V बनावा है, और यहाँ पे हमें दो Blocks मिल रहे हैं, बार नहीं मिल रही, तो जब Blocks मिल रहे होंगे, एक को हमने Right में रखना है, और यह Algorithm लगाएंगे, पहले Finger Tricks देख लो, फिर बताता हूँ याद कैसे करना है, M, अच्छा मैं यहाँ पे M ऐसे करता हूँ, M, बहुत एजिया यार, U, R, R' U', M' और R' यार, Sledge Hammer, तुम लोग समझ गे न, यार, पता नहीं कहा जाती है, Muscle Memory, जब हम यह Algorithm बताने लगते हैं, खै, Finger Tricks तुमने देख ली, मैं तुमने बताता हूँ, तुमने याद कैसे करना है इसे, देखो भई, सबसे पहले दो Moves तुमने याद करने पड़ेंगे, जो के है, M और U, इतना सा याद कर लो, उसके बाद तुम लोगोंने, Sexy Move करना है, R, U, R' U' जब इतना कर लोगे, तो इस M को ठीक कर देना है, M' करके, और Last एक दफा Sledge Hammer करना है, R' F, R, F' और यह Solve होजेगा, शायद अब तुम लोगों को समझ आ रही हो, जो शुरू में मैंने तुम को कहा था ना, कि Sexy Move और Sledge Hammer, जिसको आता होगा, वो उसको यह पहले ही आते हैं, क्योंकि कोई ऐसा अलगोरितम अभी तक नहीं आया, जिसमें Sexy Move या Sledge Hammer का इस्तामाल ना हुआ हो, आखरी दो केसिस हैं, सबसे आसान केसिस हैं, और उसके बाद OLL की सीरीज खत्म हो जाएगी हमेशा के लिए, फाइनली आखरी दो केसिस, यह सबसे ही अलग गया है, यह देखते ही तुम लोग रेकिंगनाईस कर लोगे, इसमें कोई Rocket Science नहीं है, यह एक Cross बनावा है, इसको कहीं से भी Hold करके Algorithm लगा सकते हो, इस पर बाद में बात करते हैं, Cross बनावा है, कहीं से भी तुम लोग पकड़ लो, यह देखते ही तुम लोग समझ जाओगे, Cross एक बनावा कितना Cute है यार, खेर इसको Solve कैसे करना है तुम लोग ने, मैं बताता हूँ, पहले Finger Tricks देख लेते हैं, फिर बताता हूँ, Algorithm कैसे याद करना है, M, अच्छा M मैं ऐसे ही करता हूँ, M, क्योंकि यही Efficient तरीक है, U, R, U, R' U', अब यहाँ पर बारी है M2 की, M2 मैं कुछ इस तरह करता हूँ, M2, U, R, U' Small R' अब बताता हूँ, तुम लोगों ने इसको learn कैसे करना, पहले दो moves तुम लोगों को याद करने पढ़ेंगे, M और U, हो गए याद, एक दफा sexy move करो, R, U, R' U' अब जो middle layer है, उसको दो दफा तुम लोगों ने गुमाना है, एक दफा गुमाया, दो दफा गुमाया, और अब inverse sexy कर तो यार, U, R, U' Small R' क्योंकि अगर R' करोगे तो ये रहे जाएगा, Small R' कर दो, बस आखरी वोला जो आ रहा है ना, वो Small R में convert हो गया, हाँ यार, इस पे ज़्यादा हम क्या discussion करें, easy सा formula है, और last algorithm पर चलते हैं, ये है last case, तुम लोग देख सकते हो, बस एक line ऐसे ना, ऐसे क्या करेंगे, इसको diagonal जो भी कहेंगे, और दो blocks मिल जाते हैं तुमें, तो ऐसी condition में हमने एक block को left पे और एक को back में रखना है, हाँ यार, ये इसकी holding position रहेगी, एक line मिल रही है, दो blocks मिल रहे हैं, एक block को left में रख दिया, एक block को back में रख दिया, और ये algorithm लगाना है, पहले finger tricks देखो, फिर बताता हूँ learn कैसे करना है, आर, यू, आर प्राइम, यू, आर प्राइम, एफ, आर, एफ प्राइम, यू, आर प्राइम, एफ, आर, एफ प्राइम, इस algorithm को याद करना इंतहाई असान है, हम इसमें क्या कर रहे हैं, सबसे पहले इस pair को बाहर निकालने है, आर, यू, आर प्राइम से, इस pair को एक दफा आगे बेज रहे हैं, अब एक दफा स्लेज हैमर कर रहे हैं, और अब इस pair को वापिस उसके उपर लाके, एक दफा और स्लेज हैमर कर रहे हैं, आर प्राइम, आर प्राइम, और फाइनली हमारा OLL हमेशा के लिए, खत्म, वन लुक OLL की इससे बेहतरीन सीरीज, यूट्यूब पे नहीं है, नहीं है, मैं ऐसी बातें आम तोर पे नहीं करता, लेकिन कसम से इससे बेहतरीन सीरीज, अगर तुमें मिल जाए OLL की, वन लुक OLL, विदाउट अल्गॉरिफम्स, किसी नहीं इस तरह सिखाया हो, तो भई मुझे मैसिज कमेंट कर देना, ये सीरीज को डेलीट कर दूँगा मैं, और इसी के साथ, तुम लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर तुम लोगों ने अभी तक, लेंट स्पीड क्यूबिंग वाली सीरीज को जाइन नहीं किया, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, बिल्कुल फ्री है, उसमें हम क्या कर रहे हैं, रूबिक्स क्यूब को, 10, 11, 12 सेकिंड में, सॉल्व करना, तुम ओ बई, सॉल्व करना तुम लोगों को सिखा रहे हैं, अगर तुम लोग चाहते हो, कि जिस तरह मैं रूबिक्स क्यूब को सॉल्व कर रहा हूँ, तुम भी करने लग जो, वो भी बिना कोई पैसा दिये, फ्री यूट्यूब पे वीडियो देखके, तो तुम लोग लेंट स्पीड क्यूबिंग वली सीरीज को जाइन कर लो, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, और इसी के साथ मैं चलता हूँ, आने वोली वीडियो में पे लल को डिस्कूस करेंगे, चार दिनों में पे लल को खतम करेंगे, और उसके बाद एक लास्ट वीडियो आएगी, जिसमें हम बताएंगे कि इस क्यूब को आखिर तुम लोगों ने अब ये सारी चीज़ें इंप्लिमेंट कैसे करनी है, और इसका मास्टर कैसे बनना है, तब तक के लिए यार सब्सक्राइब कर लो, और गुडबाई यार गुडबाई,